नमस्कार, राज्यसभा समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। शुरुआत हेडलाइंस से। लगातार छठे दिन भी नहीं हो पाया राज्यसभा में सामान्य कामकाज। पीएनबी मुद्दे पर प्रधानमंत्री के बयान पर कांग्रेस कायम। टीडीपी का आंध्र प्रदेश को लेकर विरोध जारी, सरकार हर मुद्दे पर चर्चा को तैयार। मंत्री नहीं दे सकेंगे दूसरे विभाग के सदन पर वक्तव्य। विधायी कामकाज को लेकर सभापति ने दी अहम व्यवस्था। अनुपस्थित मंत्री के बदले कागजात रखने के लिए आसन की अनुमति जरूरी। और दिल्ली में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए विस्तृत कार्य योजना को अंतिम रूप सदन में पर्यावरण मंत्री ने दी जानकारी। कहा, वाहनों से होने वाला प्रदूषण रोकने के लिए होंगे और उपाय। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने आज विधायी कामकाज को लेकर अहम व्यवस्था दी। उन्होंने कहा कि किसी मंत्री की अनुपस्थिति में कोई दूसरा मंत्री आसन की पूर्व अनुमति के साथ उसके मंत्रालय से जुड़े कागजात तो सदन के पटल पर रख सकता है, लेकिन मंत्री के वक्तव्य के मामले में ये व्यवस्था लागू नहीं होगी।
से मैं आज की कार्यसूची में मेरे स्थान के समक्ष क्रम संख्या दो पर उल्लिखित कागजात सदन के पटल पर।
11 बजे राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होते ही सरकारी मंत्रालयों से जुड़े कागजात सदन के पटल पर रखे गए।
Sri Ajay Tamta.
लेकिन केंद्रीय कपड़ा राज्य मंत्री अजय Tamta की अनुपस्थिति के चलते उनकी जगह केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री स्मृति ईरानी ने मंत्रालय से जुड़े पत्र सदन के पटल पर रखे।
My colleague Shri Ajay Tamta, with your permission, I rise to lay on the table of the House papers mentioned at serial number 3 as per today's revised list of business.
इसी को लेकर सभापति ने अपनी व्यवस्था दी।
No, last time also I said it, let the ministers take note of the same. One, any of the ministers got every right to represent the other minister and then lay the papers on the table of the house. But they should seek the permission of the chair before doing so. I have, in the instant case, I have permitted because we have to go ahead with the business. But I want to repeat my advice to the honorable members and also to the ministers to see in future that a proper advance notice is given. I hope the Parliament Affairs Minister will take note of the same. Sri Vijay Goyal.
उसके बाद जब मंत्रियों के वक्तव्य की बारी आई तो केंद्रीय मंत्री एस एस Ahluwalia सदन में अनुपस्थित थे।
Statement by Minister Sri S.S. Ahluwalia.
सभापति ने व्यवस्था दी कि अनुपस्थित मंत्री की जगह कोई दूसरा मंत्री पूर्व अनुमति से सदन के पटल पर पत्र तो रख सकता है, लेकिन बयान रखने पर यह छूट हासिल नहीं है।
2016-17 on the subject capital outlay on the defense services demand 23 pertaining to the Minister of Defense.
Parliament Affairs Minister, you tell the concerned minister that he can only make a statement. Laying papers, any minister can lay the papers, but statements has to be made by the concerned minister.
Just inform him and then we'll give him opportunity tomorrow or day after. Then zero hour, Sri Vijay Sai Reddy,
सभापति एम वेंकैया नायडू इससे पहले भी कई बार विधायी कामकाज को लेकर कई सुधार और टिप्पणियाँ कर चुके हैं। इससे पहले शीतकालीन सत्र के पहले ही दिन उन्होंने पटल पर कागजात रखने से पहले I beg to वाक्य कहे जाने को औपनिवेशिक कालीन बताते हुए उसे छोड़ने की सलाह दी थी।
papers to be laid on the table. Dr. Mahesh Sharma,
The papers mentioned against my name at serial number one in today's list.
सभापति ने शोक प्रस्ताव को सदन में खड़े होकर पढ़ने की भी नई परंपरा शुरू की है।
Sri Haribhai Rathibhai Chaudhary.
Panchanan Mishra, Rajya Sabha TV.
Rajya Sabha में लगातार छठे दिन भी अवरोध के चलते कार्यवाही नहीं चल पाई। सरकार का कहना है कि वो पीएनबी घोटाले पर चर्चा और विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने को तैयार है, बशर्ते सदन चलने दिया जाए। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री विजय गोयल ने कहा कि बीच का रास्ता निकालने के लिए विपक्ष से बातचीत जारी है। उधर कांग्रेस ने यह साफ किया है कि वो वोटिंग वाले नियम के तहत चर्चा से कम पर तैयार नहीं है।
When there is no order, how can there be a point of order? This is too much. This is too much. I am allowing every issue to be raised. Every issue to be raised. And I don't find any reason to come to the well of the house like this unless you just want to disturb the house and then uh, send some message outside. This is very bad.
सोमवार को संसद के सत्र का लगातार छठवां दिन था, लेकिन दूसरे हफ्ते भी सदन की तस्वीर नहीं बदली।
List my name at serial number one in today's list of
Sri Haribhai Rathibhai Chaudhary.
PNB घोटाले, Kaveri जल विवाद और आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य के दर्जे के मुद्दे पर अलग अलग राजनीतिक दलों के विरोध के चलते कार्यवाही नहीं चल पाई।
मेरे नाम के समक्ष क्रम संख्या दो पर उल्लिखित।
सरकार ने साफ किया है कि बैंकिंग घोटाले पर अल्पकालिक चर्चा कार्यवाही सूची में शामिल है, जिस पर विपक्ष सरकार से सारे सवाल पूछ सकता है।
तो मैं समझता हूँ कि विपक्ष को संसद को चलना चाहिए। कांग्रेस को क्या समस्या है इसके अंदर कि अगर जो बहस है वो 176 में हो जाए, मेरी समझ से बाहर है जाकर। तो इसीलिए वो लोग मीडिया में तो चर्चा करते हैं, टेलीविज़न के ऊपर चर्चा होगी, किंतु संसद में चर्चा नहीं होगी, तो ये बड़ा अजीब सा लगता है। तो देखिए अब आगे क्या होता है। पर एक बात इस सरकार की खासियत है कि सरकार किसी भी विषय के ऊपर चर्चा से नहीं भाग रही थी, चर्चा कराने के लिए हमेशा तैयार है।
लेकिन कांग्रेस राज्यसभा में नियम एक सौ अड़सठ के तहत यानी वोटिंग वाले नियम के तहत चर्चा और प्रधानमंत्री से जवाब की मांग पर अड़ी है। वहीं आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य के दर्जे के मुद्दे पर टीडीपी, वाईएसआर कांग्रेस और कांग्रेस सदन में विरोध पर लामबंद है। इसके अलावा कावेरी जल बंटवारे और कावेरी मैनेजमेंट बोर्ड गठित करने के मुद्दे पर एआईएडीएमके और डीएमके भी बीते छह दिनों से विरोध कर रहे हैं।
कि किसी तरीके से ये चीज़ दब जाए। हमने अगर चर्चा कराने में कीन है तो जो हमने नोटिस 168 में दी है, ये अपोजिशन की डिमांड है, तो अपोजिशन जो मांग रहा है उसे देने में क्या दिक्कत है? तो ये तो टालना हुआ विषय को।
संसदीय कार्य राज्य मंत्री विजय गोयल ने एक बार नहीं, सदन में दस बार कहा कि हम चर्चा के लिए तैयार हैं। चर्चा करें तो कुछ है उनके पास। गलत आरोपों से सदन को गुमराह करना और देश को गुमराह करना ये एक सगल बन गया है कांग्रेस का, और कांग्रेस जनादेश तो प्राप्त नहीं कर पा रही है। दुख की बात है कि संसद भी नहीं चलने दे रही।
The Water Resources uh, Secretary called a meeting of the officers of the concerned states, and his version was totally different, that no such mention has been made in the Supreme Court judgment. But it is totally contrary, and the central government seems no move because I think they are keeping in their mind the Karnataka election or so. But uh, the judgment of the Supreme Court has to be obeyed by whoever it may be. And moreover, without this water, Tamil Nadu will be a desert. So we are continuing that till the government gives a concrete word that they will constitute, we will be continuing this.
Budget सत्र के दूसरे हिस्से में सरकार को बजट पर चर्चा कराने के अलावा विनियोग विधेयक और फाइनेंस बिल भी पारित कराना है, लेकिन कार्यवाही में लगातार अवरोध के चलते शून्यकाल, प्रश्नकाल के साथ कोई भी विधायी कामकाज नहीं हो पाया। पीएनबी घोटाले समेत कई मुद्दों को लेकर बीते छह दिनों से संसद में गतिरोध बरकरार है और सरकार और विपक्ष अपनी अपनी बात पर अड़े हुए हैं। सरकार का हालाँकि कहना है कि पीएनबी घोटाले पर वो विपक्ष के हर सवाल का जवाब देने को तैयार है, लेकिन इंतजार है कि बीच का कोई रास्ता कब निकलता है। संसद भवन से योगेश अग्रवाल के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
दिल्ली में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए सरकार ने विस्तृत कार्य योजना को अंतिम रूप दे दिया है। राज्यसभा में आज एक सवाल के लिखित जवाब में पर्यावरण मंत्री हर्षवर्धन ने ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि वाहनों से होने वाले प्रदूषण और धूल को रोकने के लिए इसमें कई उपाय शामिल किए गए। पर्यावरण मंत्री ने बताया कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने कई उपायों को अधिसूचित कर दिया है। उन्होंने बताया कि कार्य योजना को सभी पक्षों से बातचीत के बाद तैयार किया गया है। उन्होंने कहा कि कार्य योजना में उन समयों को चिन्हित किया गया जब वायु प्रदूषण के विभिन्न श्रेणियों के आधार पर कदम उठाए जाएँगे। पर्यावरण मंत्री ने बताया कि ये कार्य योजना सिर्फ दिल्ली के लिए है और इसे पूरे देश में लागू नहीं किया जाएगा। गौरतलब है कि इस साल सर्दियों में दिल्ली में वायु प्रदूषण खतरनाक स्तर पर चला गया था। इसके बाद अस्थायी तौर पर बदरपुर पावर प्लांट बंद करने जैसे सख्त फैसले लिए गए थे। और इसी के साथ राज्यसभा समाचार में इतना ही। नमस्कार।